C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। पांचवां पाठ, Duniya Kuch Aisi Dikhti Hai. पृष्ठ बावन। गप्पू की हवाई यात्रा। गप्पू एक छोटा सा बहादुर चूहा था। एक दिन उसने देखा कि बच्चे बड़े से गैस के गुब्बारे के साथ खेल रहे हैं। गुब्बारा उड़ा और कमरे की छत से जा टकराया। गप्पू खुशी से झूम गया। तभी उसे कुछ सूझा। अगले दिन जब बच्चे स्कूल चले गए तो गप्पू गुब्बारे के धागे से ऊपर चढ़ गया। अब वो ऊपर से पंखे की पंखुड़ियाँ देख सकता था। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर दाहिनी तरफ छत का चित्र है, जहाँ पंखा लगा है और गप्पू को गैस के गुब्बारे के ऊपर चढ़ते हुए दिखाया गया है। गप्पू बोला, ओ, इन पंखुड़ियों पर कितनी धूल जमी है, नीचे से तो कितने साफ दिखते हैं। पंखा नीचे से कैसा दिखता है, बनाकर देखो। अब गप्पू ने नीचे देखा, उसे बिस्तर दिखाई दिया, कुर्सी दिखाई दी, एक मेज किताबों से भरी हुई और दूसरी मेज पर बोतल, जग और फल आदि रखे हुए थे। चित्र में इन चीजों को पहचानो। पृष्ठ के बीच वाले हिस्से में कुछ कुर्सियाँ, टेबल और कुछ सामान रखा है। गप्पू बोला, ये बुद्धू चिंकी पनीर ढूंढ रही होगी, देख भी नहीं सकती कि वो जग के ऊपर रखा है। शिक्षकों के लिए निर्देश। अलग-अलग दृष्टिकोणों से और दूरियों से देखने पर वस्तुओं की आकृति और लंबाई चौड़ाई अलग दिखती है। इस पर बच्चों को पर्याप्त चर्चा की जरूरत है, लेकिन ध्यान रखें कि कहानी का आनंद बना रहे। पृष्ठ तिरपन। क्या तुम सोच सकते हो कि गप्पू को जग के ऊपर रखा पनीर कैसे नजर आ गया, जबकि चिंकी उसे नहीं देख पाई? गप्पू सोचने लगा, जब मैं घर में घूमता था तो घर बहुत बड़ा लगता था, लेकिन यहाँ से इतना छोटा दिख रहा है, ऐसा क्यों? तभी जोर से हवा चली और गुब्बारा कमरे से बाहर उड़ गया। गुब्बारा ऊपर की ओर उड़ने लगा, साथ ही गप्पू भी आसमान में उड़ने लगा। जब उसने देखा तो उसे अपना घर नजर आया। जैसे जैसे गप्पू ऊपर उठता गया, उसे घर के आसपास की चीजें भी दिखने लगीं। पार्क, गुरुद्वारा, रेल की पटरी, मिठाई की दुकान और सुहासिनी का घर, जिसकी छत पर बड़ी सी पानी की टंकी रखी थी। गप्पू बोला, ये रेल की पटरी पर कौन कूद रहा है? कहीं मोटी बिल्ली मोंटी तो नहीं? <laughs> यहाँ से तो ये एक बड़े सफेद चूहे जैसी नजर आ रही है। ये ये गुरुद्वारा ही होगा। अमरजीत रोज यहीं जाता है। अरे, यहाँ मिठाई की दुकान भी है, मुझे नहीं पता था। Yum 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 yummy, yum yum yummy. <laughs> पृष्ठ के अंतिम हिस्से में आसमान से लिया गया एक चित्र है, जिसमें नीचे धरती पर बहुत सारी चीजें दिखाई दे रही हैं और साथ ही गप्पू को गुब्बारे की रस्सी पर लटका हुआ दिखाया गया है। पृष्ठ चौवन। सोचो, तुम्हारी कक्षा ऊपर से कैसी लगती होगी? उसका चित्र बनाने की कोशिश करो और चित्र में बेंच, ब्लैक बोर्ड, दरवाजे, खिड़कियां आदि भी बनाओ। गुब्बारा ऊपर की ओर बढ़ता रहा और छोटा गप्पू हैरान होकर सोचता रहा कि ये दुनिया कितनी बड़ी है। अब उसे बहुत सारे घर दिख रहे थे, गलियां, सड़कें और गाड़ियां भी। गप्पू कहने लगा, अरे क्या ये रेलगाड़ी है? यहां से तो एक लंबे बॉक्स जैसी लग रही है। यहां से ये कारें और बसें कितनी छोटी दिखती हैं। <laughs> बिल्कुल खिलौनों की तरह, और आदमी चींटियों जैसे नजर आते हैं। यहां पर एक दृश्य दिखाया गया है जहां रेलगाड़ी को चलते हुए और बहुत सारी बसें और कारें दिखाई गई हैं। अचानक एक जोर से आवाज हुई, फट! गुब्बारा फट गया और नीचे गिरने लगा, नीचे और नीचे। सभी चीजें बड़ी बड़ी नजर आने लगीं। धप! गप्पू रेल की पटरी पर जा गिरा और वो डरावनी मोंटी से बचने के लिए भागा, जो गप्पू और दूसरे चूहों के पीछे पड़ी थी। जब गप्पू ने ऊपर से रेल की पटरी को देखा तो वो कुछ ऐसी लग रही थी। यहां पर आसमान से लिया गया रेल की पटरी का चित्र है। पृष्ठ पचपन। लेकिन जब वो पटरी पर गिरा तो पटरी कुछ इस तरह दिख रही थी। यहां पर रेल की पटरी का चित्र बना है। रेल की पटरी आगे से चौड़ी और पीछे से संकरी दिखाई गई है। रेल की पटरी पर गप्पू और मोंटी का चित्र भी बना है।
गप्पू बोला, ओह, ऊपर से और सामने से देखने पर चीज़ें कितनी अलग दिखती हैं। इन चित्रों को देखो और चर्चा करो कि चीज़ें क्यों एक सिरे पर चौड़ी और बड़ी दिखाई देती हैं, जबकि दूसरे सिरे पर संकरी और छोटी। यहाँ पर दो चित्र बने हैं। एक रेल की पटरी का है, जो आगे से चौड़ी और बड़ी दिखाई दे रही है और पीछे से संकरी दिखाई दे रही है। और साथ ही मोमबत्ती की दो पंक्तियों का चित्र बना है, जो आगे से चौड़ी और बड़ी हैं और पीछे से संकरी दिखाई गई हैं। एक आसन के दो चित्रों का मिलान करो। ऊपर से लिए इस चित्र में एक लड़की योग आसन में बैठी है। यहाँ पर एक लड़की का चित्र है, जिसे ऊपर से योग आसन करते दिखाया गया है। नीचे दिए गए चित्रों में उसी योग आसन से केवल एक का ही मिलान किया जा सकता है। पहचान करो। यहाँ पर एक ही आसन की चार मुद्राओं को अलग-अलग तरफ़ से दर्शाया गया है और आपको इन चारों चित्रों में से ऊपर से लिए गए चित्र से इसका सही मिलान करना है। पृष्ठ छप्पन। इन चित्रों में कटोरों को दो अलग-अलग तरह से दिखाया गया है। यहाँ पर दो चित्रों में तीन-तीन कटोरों का चित्र है, चित्र एक और चित्र दो। कौन से चित्र में कटोरे पलट कर रखे गए हैं? रिक्त स्थान। जवाब खोजने के लिए चित्र तीन में देखो, कटोरे साइड से कैसे लगते हैं। यहाँ पर चित्र तीन दिखाया गया है, जिसमें तीन अलग-अलग प्रकार के कटोरे रखे हैं। इन चित्रों की ऊपर से दिखने वाली आकृति और साइड से दिखने वाली आकृति का मिलान करो। एक नली और एक कुप्पी। यहाँ पर चार चित्र दर्शाए गए हैं। आपको इन दोनों से इनका सही मिलान करना है। एक जूते का एक तरफ़ से, ऊपर से, सामने से दिखने वाले चित्र बनाने की कोशिश करो। यहाँ पर एक खाली जगह है, जहाँ पर आप जूते का चित्र बनाएँ, जो एक तरफ़ से, ऊपर से और सामने से दिखे। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को यह सोचना और मालूम करना मज़ेदार होगा कि अलग-अलग वस्तुएँ अलग-अलग कोणों से कैसी दिखती हैं। ये गतिविधि उनकी स्थान संबंधी समझ को विकसित करने में मदद करेगी। पृष्ठ सत्तावन। गप्पू के घर के पीछे का पार्क। क्या तुम्हें गप्पू के घर के पीछे का पार्क याद है? यहाँ पार्क की एक बड़ी सी तस्वीर है। इसको ध्यान से देखो और प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करो।
यहां पर एक चित्र है जिसमें गप्पू के घर के पीछे का पार्क दिखाया गया है और साथ ही गप्पू का घर भी बना है। ये चित्र ऊपर से लिया गया है। अब इन प्रश्नों के उत्तर दो। मिठाई की दुकान के सबसे पास वाले गेट पर निशान लगाओ। ए, बी, सी या डी। कौन सा गेट गप्पू के घर के सबसे पास है? अगर तुम गेट बी से अंदर जाओ तो हरा बेंच किस तरफ होगा? दाएं, बाएं या सामने? जब सुहासिनी पार्क में घुसी तो फूलों की क्यारी उसके दाईं तरफ थी। वो कौन से गेट से अंदर आई होगी? अगर तुम गेट सी से घुसो तो तुम्हारे सबसे पास क्या होगा? एक, बास्केटबॉल कोर्ट, दो, फूलों की क्यारी, तीन, हरा बेंच और चार, सी सौ झूला। शिक्षकों के लिए निर्देश। छोटे बच्चे अक्सर बाएं, सामने आदि दिशा निर्देशों को निरपेक्ष यानी एब्सोल्यूट मान लेते हैं। स्थान संबंधी समझ विकसित करने के लिए यह आवश्यक है कि उन्हें यह अवगत कराया जाए कि दिशाएं अपनी स्थिति के सापेक्ष होती हैं। कोई वस्तु किसी के संदर्भ में बाईं ओर है, किसी और के संदर्भ में दाईं ओर हो सकती हैं। कक्षा में इस अवधारणा पर आधारित और भी क्रियाएं कराई जा सकती हैं। पृष्ठ अट्ठावन। इस्माइल का घर। इस्माइल ने श्रीजाता को टेलीफोन पर उसके घर से अपने घर का रास्ता समझाया। रास्ते का नक्शा यहां पर दिया गया है। यहां पर एक नक्शा दिखाया गया है जिसमें इस्माइल के घर से श्रीजाता के घर तक का जाने का मार्ग दिखाया गया है और बीच में पार्क और दूध की दुकान भी दिखाई गई है। साथ में एक पुल भी है। इस्माइल ने श्रीजाता को यह बताया, अपने घर से दूध की दुकान तक पहुंचो और फिर बाएं मुड़ जाओ, दूसरे चौराहे से दाएं मुड़ जाओ और पुल को पार करो, वहां से सीधे जाओ और फिर पहले दाएं मोड़ से मुड़ जाओ। लगभग सौ मीटर जाने के बाद तुम्हें एक बड़ा पार्क दिखाई देगा। जैसे ही पार्क को पार करोगी तुम्हें बराबर में एक छोटी गली दिखाई देगी। उस गली का पहला घर ही मेरा है।
क्या इस्माइल कुछ गलत बता गया? क्या तुम उसे ठीक कर सकते हो? वो रास्ता दिखाओ। यदि श्रीजाता इस्माइल के बताए रास्ते पर चलती तो वो कहाँ पहुँचती? अब इस्माइल के घर से श्रीजाता के घर जाने के लिए रास्ता बताओ। पृष्ठ उनसठ। गिबली और बड़ा बक्सा। क्या तुम्हें कक्षा तीन की किताब गणित का जादू में गिबली नाम की चींटी याद है? गिबली ने एक दिन रास्ते में एक बड़ा बक्सा देखा। वो कुछ ऐसा दिखाई दे रहा था। गिबली उसके सामने से गई और बाएँ मुड़ गई। अब वो उस बड़े बक्से की दूसरी सतह देख सकती थी। यहाँ पर एक ही बक्से के तीन चित्र बने हैं, जिसमें बक्से की अलग-अलग सतह को दर्शाया गया है। पहले बक्से में चार लिखा है और उस पर गिबली दिखाई गई है। दूसरे बक्से में पाँच लिखा है और वहाँ भी गिबली दिखाई गई है। अर्थात गिबली एक तरफ़ से दूसरी तरफ़ आगे बढ़ती दिखाई गई है। और बक्से के तीसरे चित्र में सबसे ऊपर की सतह पर एक लिखा हुआ दिखाया गया है और सामने चार और दाहिनी तरफ़ पाँच लिखा हुआ है। गिबली को कुछ समझ नहीं आया। ये बक्सा क्या था? वो एक कप पर चढ़ गई और वहाँ से देखने लगी। बक्सा कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा था। क्या तुम सोच सकते हो कि वो बक्से जैसी चीज़ क्या थी? इस बक्से की आमने सामने वाली सतहों पर लिखी संख्याओं का जोड़ हमेशा साथ होता है। अब तुम इन प्रश्नों के उत्तर दो। Sankhya पाँच के आमने सामने कौन सी Sankhya होगी? चित्र में सबसे नीचे कौन सी Sankhya लिखी होगी? अगर गिबली एक बार फिर पाँच से बाईं तरफ़ मुड़े तो उसे कौन सी Sankhya दिखेगी? क्या तुम सोच सकते हो कि अगर तुम इस बक्से को खोल दो तो वो कैसा लगेगा? सही चित्र पर निशान लगाओ। यहाँ पर चार चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र है क। यहाँ पर दो पट्टियाँ बनी हैं, एक खड़ी पट्टी और एक लेटी पट्टी। खड़ी पट्टी पर नीचे से ऊपर की तरफ़ छह, चार, एक और तीन लिखा है और लेटी पट्टी पर बाएँ से दाईं तरफ़ दो, एक और पाँच अंकित है। पट्टी नंबर ख में खड़ी पट्टी में नीचे से ऊपर दो, चार, एक और तीन और लेटी पट्टी में बाएँ से दाएँ छह, एक और पाँच अंकित है। पट्टी ग में नीचे से ऊपर तीन, पाँच, एक और चार लिखा है और लेटी पट्टी में बाएं से दाएं दो, एक और छह अंकित है और पट्टी घ में नीचे से ऊपर चार, छह, एक और तीन लिखा है और लेटी पट्टी में बाएं से दाईं तरफ दो, एक और पांच अंकित है। अब आपको इन चारों पट्टियों को देखकर ऊपर दिए गए बक्से से सही मिलान करना है कि ऊपर दिए गए बक्से वाली सही पट्टी क, ख, ग और घ में से कौन सी है। पता लगाओ। इस तरह की आकृति एक मोटे कागज पर बनाओ, उसे काटो और उसकी अलग-अलग सतहों पर अलग-अलग रंग भरो। क्या तुम इस बक्से का प्रयोग कोई खेल खेलने के लिए कर सकते हो? इसी के साथ पांचवां पाठ Duniya Kuch Aisi Dikhti Hai अब यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.